प्रिये विडिया आर्सियू, MP साइंस से आपका स्वागत है, आज हम लोग देखेंगे जो साइंस है उसका महत पुर्ण अब्जेक्टिव और ये सभी एक्जेक्टिव जो है आपका जो बोर्ड एक्जाम का जो सेंटर पेक्जाम होने वाला है 2023 के लिए तो उसमें यह महत पुरून भूमिका निभाएगा तो आए हम लोग उसकी त्यारी करें पहला कोश्चन क्या है पहला कोश्चन है कि विधुत जनीत्र का शिधान अधारित है तो विधुत जनीत्र मतलब जरनेटर क्या करता है या या जो है या यांत्रिक उरजा को विदुद उर्या में बदलता है तो यह देखिए विदुद चुमा की प्रिणार पर काम करता है ठीक ना इसमें अप्सम होजेगा आपको मालूम होगा आश्टुदेंट्स जो फिय चोता है तो फिय च में यदी साथ है तो उधासीन होगा और साथ से कम है यह दिमान चे है पांच है चार है तीन है तो यह इधर अमलिय बढ़ेगा ठीक ना इधर आमलियता बढ़ेगी और साथ से जैसे ही होगा आठ नो दस इधर जो है छारियता बढ़ेगी तो यहाँ पर D option जो है सही है अब है निर्षित से कौन साथ जुग में समावायवी है तो आप सभी जानते हैं कि अणोसुत्र एक ही और संचासुत्र भिन भिन हो उसको हम घटना कोता है समावयवता और ऐसे जो है समावयवी तो यहाँ पर C2H5OH और CH3OCH3 यहाँ पर यह जो है समावायवी के जुग में है C option सही हो जाएगा अब है चौथा में question है चार question है कि निर्षित में से कौन ओधातू है ओधातू कौन सा बताना है लोहा तो यह तो धातू है कारबन अधातू है अलमोनियम धातू है यह भी सोना भी धातू है इसमें जो है B option जो है सही है बहुत पार यह पोच चुका है बोड़े जाम में अब नेक्स्ट कोशन पांचन दखते हैं कि एथनॉल का क्रियासिल मूलक है क्या क्रियासिल मूलक है OH CH CHO किटोन का होता है CHO कर्वक्सिलिक समू होता है और यहाँ पर यह किटोन का है यह LDH का है तो यहाँ पर एथनुल किसका हो जागा OH क्याशन हो जागा next question 6 में कि सुकराणू बनता है एसपर्म कहां बनता है बिरिशन में अंडासिय में गरभासिय में मुत्रासिय में तो इसमें होगा बिरिशन में ठीक है ना गरभासिय यह अंडासिय में अंडा बनता है next लोग दखते है oxygen है oxygen क्या है वासा है enzyme है hormone है carbureate है तो आप सभी जानते है कि oxygen क्या है एक पादफ हर्मोन है तो इस लिसमें कौन सभी होगा C option सभी होगा आप जानते हैं अगजिन जिब्रेलिन साइटोकाइन FC-6 एथिलीन यह सभी जो है पादफ हर्मोन है और याद रखियेगा ना जो फल पकाना हर्मोन कौन है एथिलीन है बहुत पर पूछे चाच चुका है अब आज देखते हैं आठमे कोश्यन मनुस्य में ब्रिक सबन्दित है भी भी आई कोश्यन है एक दम बिल्कूल हर बार यह पूछते रहता है पोश्यन से सबन्दित है स्वसंद से उत्सर्जन से परिवहन से तो ब्रिक जो होता है वो विकार पता तो कचाने काम करता है तो उत्सर्जन से होगा इसमें C अप्सन सई है सई अहार स्रिंखला है कौन अहार स्रिंखला है सई चाटना इसमें तो घास को खाता है ही रन और यह खाता है सेर मचली को घास जी और घास को गाए, मचली को घास खाएगा, जी नहीं न, तो ये गलत हो जाएगा, ये सबी गलत है, ये करम गलत है, और ये D option जो है students सही है, तो आप जो है मैरे चैनले पर हमें सब बने रहे हैं, काइम रहे हैं और इसको अन तक दखियेगा students ये जो है मैं आपका रिविजिन करा रहा हूँ और इसमें मैं शिर्फ ये टॉपिक की नहीं वलके यह जो पुद्ट आहे हुए हैं पूछे कोई तो सिर्फ इसी कोई नहीं बलके और भी कोई आपको बताते हैं चुनों का आपका बलकल बढ़ियां से होगा और हमारे चैनल बात ही बोलते हैं इसको तो ये और सेसी यंग भी नहीं है इसमें जो है होगा और समझाता हुआ है कि निश्ट कुस्टन देखते हैं किसी वीम का आउतल दरपनों दवरा बना परतियों अभासे सिधा एंबियम से बड़ा पाय जाता है तो बस तो किस्ति कहा होनी चाहिए मुख के फोकस था वकता के बीच में पता के अंदर पर वकता के अंदर से पर दरपान से धुरूत है था मुख के फोकस के बीच में तो P और F के बीच में होता है तब बड़ा प्रदी मनता है D option इसमें साही है एक उत्ता लेंस होता है ध्यान दिजिएगा उत्ता लेंस तो यह नहीं उत्ता लेंस है यह क्या है उत्ता लेंस होता है इस तरह से इसमें आप क्या दखते हैं बीच में मोटा है क्या है पतला है बीच में क्या होता है मोटा और ऐसे आपकी जिए अनश्डेंस इस तरह से तो ये Temperature से होता है Outer Lens इसमें बीच में धसा हुआ है तो Beach की अपिक्षा किनारों पर मोटा ये तो नहीं होगा किनारों की अपिक्षा बीच में मोटा C अप्सन जो है साइघ है मानोलेतर में जिस भाग पर किसी बस्तू का परत्विम बनता है वह है कौर्णिया परितारिका पुतली द्रिष्टी पटल तो एजिदेंट्स रेटिना पर परत्विम बनता है रेटिना को ही हम लोग कहते हैं द्रिष्टी पटल रेटिना याद रखिएगा ये कोशन जो है बहुत ही महत पुर्ण है अब है चुदा में क विधूत सकती का SI मातरक क्या होता है system of international विधूत सकती का तो आप सभी जानते हैं क्या होगा वाट होगा देखिए और answer वाले इस तरह से आप जाद रखिए आप एक किसी विधूत बल पर 220 वोल्ट और 100 वाट रखा है 100 वाट अंकित है तो जब इसे 110 वोल्ट पर परचार्ट करते हैं तब इसके दोरा उभुक्त सकती कितनी होगी बताना है हमको तो पहले हम लोग क्या करेंगे पहले हम लोग क्या करेंगे P बराबर क्या होता है B I तो P बराबर B I से हम लोग निकाल लेंगे तो I कमान कितना हो जाएगा बोलिए P बटा में B हो जाएगा तो P बटा भी हो जाएगा तो P कमान यहाँ पर कितना दिया हुआ है 100 है ठीक ना और बटा में B कमान कितना है 220 है तो 220 रख देंगे इसको कटाएंगे तो यह कट गया और यहाँ पर आगया 10 बटा में 22 इसका हो जाएगा 5 और निच्चे हो जाएगा 11 यह i का माना गया अब कर आए कि इसे 110 भोल्ट पर भेजेंगे तो सक्ति कितनी होगी तो p बराबर हो जाएगा b i फिर से सुतर इसको लिखेंगे b का माना कितना रख देंगे 210 गुने 5 बटा में 11 तो यह 11 दहां कर जाएगा 10 बचे 50 कितना गया 50 वाट आगया ठिक ना इसमें C अप्शन जो है साही है अब है निविखित में कौन 100 जविक है तो इसको इस तरह का जो होता है उसको आपको देखते ही देखते ही पहचान जना है कि कौन जो है 100 जविक है देखिए इसमें क्या है इसमें क्या है इसमें कौन 100 जविक है यह आपको देखते ही देखते ही जाना है कैसे जानिएगा जिसमें कार्बन हो जाएगा ध्यान दिजिए मैं क्या का रहा हूं यहां पर देखिए कार्बन C है कि नहीं है है ना इसमें C मतलब कार्बन यहां पर में CH4 होगा अब एक लोहा को जिंक से लेपित करने की किरिया को क्या कहते हैं तो इसको कहते हैं गैलवेन नी करण भी ओप्सन सही है आधुनिक आवरसाड़नी में तत्तों के वरिक्णा का अधार क्या है तो आधुनिक आवरसाड़नी मोसले ने सजाय था और ये सजाय था परमाणु शंक्या के अधार पर और ध्यान देजिएगा परमाणु दरमान के अधार पर जो है मेंडलिव ने सजाय था ठीक ना ये मेंडलिव सजाय थे मेंडलिव ये दो ही पूझता है वी वी ये स्टेंट्स है दोनों म में बनता है तो वो होता है और वाईवेश वसन में इथाल अल्कॉल बनता है सु आप पोशी पोश्णक के लिए आवश्चा क्या है CO2, कलोरोफेल, सूज का प्रकास इन वे से सभी आप सभी जानते हैं कि जो सभी हरे पोश्णक जो होते हैं वो वाईव मंडल से CO2 लेते हैं सूर्ज की परकास में वो अपना भोजन जमीन से क्या लेते हैं जल लेते हैं हम लोग त्यारी करेंगे हम आपको डेली जो है साइन्स का मैत का जो भी मतलब की है आपको यह आती लगू लगू जो भी है उसको मैं आपको बतलाते रहूँगा और टिपकर कोश्चन भी ज्यदा इस पर देना है तो रिविजन किजिए ठीक ना और मेने चल्ड बने रहिए और अन तक देखिए इसको और शेर भी दोस्तों के साथ में किजिए यदि आभी आप तक नमेरे चल्ड बने को सब्सक्राइब या नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लेजिए तो आज क्या इतना ही ठीक्यों बेर मेंच वीडियो मिलेंगे तब तक आपको बहुत बहुत